हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका सुलेखा की रसोई ब्लॉग में। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नई रेसिपी। आज हम बनाने वाले हैं एक आलू से बहुत ही बढ़िया snacks यानी कि नाश्ता। आप ये रेसिपी ज़रूर देख देखें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ले लिया है फ्रेंड्स। कढ़ाई को करेंगे अच्छे से गर्म। कढ़ाई हमारी बहुत अच्छे से गर्म हो गई है तो उसमें डालेंगे दो बड़ा चम्मच तेल। तेल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो गया है। यहाँ पे डालेंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरे को हम चटकने देंगे बहुत ही अच्छे से। और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें ताकि हमारी video की सारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पे जीरा हमारा बहुत अच्छे से चटक गया था तो उसमें डाल देंगे हम प्याज। प्याज को हम बिल्कुल भी भूनेंगे नहीं, बस एक मिनट के लिए तेल में डालेंगे, तुरंत चलाएंगे। इसे हमें ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा भूनना है। तो प्याज हमारा बहुत अच्छे से भुन गया, हमें इसको बिल्कुल भी नहीं भूनना है भूनना है। तो आप देख सकते हो प्याज में अब हम डाल देंगे पानी, क्योंकि प्याज हमारा इतना ही भूनना था, हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी पानी ले लिया है। तो यहाँ पे हम कटोरी से नाप के पानी डालेंगे, क्योंकि हमने जो snacks बनाने के लिए चीज़ें ली हैं उसे भी नाप के लिया है। तो यहाँ पे हम डेढ़ कटोरी लगभग पानी ऐड कर देंगे इसमें। तो हमने यहाँ पे पानी ऐड कर दिया। पानी को थोड़ा सा हम चलाएंगे और इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक हमने डाल दिया। यहाँ पे डालेंगे हम रेड चिली फ्लेक्स, जो कि दरदरी कुटी हुई चिल्ली है। तो इसे हम मिक्स कर देंगे अच्छे से। इन्हें हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया। आप देख सकते हो इन्हें हमें बिल्कुल भी पकाना नहीं है, बस थोड़े से बबल्स आ जाएंगे तो हमें इनमें सूजी ऐड कर देना है, जो कि हमने कहा हम आज एक चीज़ से नाश्ता बनाने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे आधे कटोरी सूजी ले लिया। आप देख सकते हो सूजी को हम थोड़ा थोड़ा करके डालते जाएंगे और अपने चमचे की मदद से हिलाते जाएंगे, ताकि ये सूजी जो हमारी है ना, ये गुठली की तरह ना जमे, बहुत ही अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए, बिल्कुल भी गांठें ना पड़े इनमें। तो आप देख सकते हो सूजी डालते ही ये जो पानी था हमारा सारा पानी सोख गया। तो इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है। तो इसे हम मिक्स कर देंगे अच्छे से ताकि नीचे लगे नहीं। और गैस को हमने लो टू मीडियम कर दिया है। तो इस तरह से हम इसे चलाते रहेंगे। तो आप देख सकते हो जो सूजी हमारी है वो एक डो के फॉर्म में तैयार हो गई है। तो बस इसी प्रोसेस पे हम गैस को कर देंगे बंद और इसे बिल्कुल ठंडा, थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। आप देख सकते हो ये बिल्कुल ही डो की तरह कढ़ाई में ही बन रहा है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक थाली ले लिया, इसमें हम ट्रांसफ़र कर लेंगे अपने सूजी को। जो भी हमारी सूजी है सभी सूजी को हमें ट्रांसफ़र कर लेना है। और सूजी को हम थोड़ा सा ठंडा करेंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे, नहीं तो सूजी हमारी जो है ड्राई हो जाएगी। तो जो नाश्ता बनाने वाले हैं हम वो अच्छे से बनेगा नहीं। तो यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया।
हमने यहाँ पे दो हरी मिर्च कट करके ले ली है, बारीक कट, तो उसे भी ऐड कर देंगे। यहाँ पे डालेंगे हमने एक आलू उबाल के रख लिया, आप देख सकते हो। आलू हमने बॉयल कर रखा है, तो आलूओं को हम ग्रेस कर देंगे कद्दूकस की मदद से। बस इसी तरह से आलूओं को हमें ग्रेस कर देना है। आलू हम अपने हाथों से मसल के भी डाल सकते हैं, पर इस तरह से डालने से आलू में बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं रह जाएंगी। आलू हमारे बहुत अच्छे से सेट हो जाएंगे सूजी में। तो आलूओं को प्लीज़ ग्रेट करके डालें। तो यहाँ पे हम आलूओं को ग्रेस कर लिए हैं। यहाँ पे डाल देंगे हम थोड़ा सा मसाला, गरम मसाला हमने हाफ टी स्पून ले लिया है। यहाँ पे इसको बहुत ही अच्छे से करेंगे मिक्स। नमक हमने पहले ही ऐड कर दिया था, तो नमक की ज़रूरत हमें नहीं है अब। तो ये अभी काफ़ी ठंडा नहीं हुआ है, थोड़ा बहुत गर्म है, तो हम धीरे धीरे इसको मिक्स करते जाएंगे ताकि ये अच्छे से ठंडा ना हो, वरना ये सेट नहीं होगा जो भी हमारे सूजी आलू हैं। तो हम इन्हें इसी तरह से मसलते जाएंगे, बहुत अच्छे से इन्हें थोड़ी देर मसलेंगे ताकि एक डो के, आटे के डो के फॉर्म में तैयार हो जाए। तो बस इसी तरह से हमें इन्हें मसलना है। आप देख सकते हो अभी ये गर्म है क्योंकि मेरा हाथ भी उस पर सहा नहीं जा रहा है, तो अभी थोड़ा ये गर्म है। हम थोड़ा सा यहाँ पे ले लेंगे घी ताकि ये बिल्कुल भी चिपचिपाहट ना दे, अच्छे से सेट हो जाए, क्योंकि सूजी है थोड़ी बहुत चिपकती है। तो हमने यहाँ पे घी ले लिया है। घी की मदद से हम हल्के हल्के से इन्हें मसलेंगे। उसके बाद इसे एक आटे के डो में तैयार करेंगे। तो इसे हमने करीब पाँच से छः मिनट तक मसल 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 के एक आटे के डो में तैयार करा। आप देख सकते हो इससे snacks जो होता है हमारा वो फटता नहीं है तेल में जाने के बाद, बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक डो बन के तैयार हो गया, बहुत ही बढ़िया। अब ये हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। तो इसकी हम थोड़ी सी लोइयाँ ले लेंगे और अपने चॉपर बोर्ड पे रख लेंगे। तो इसे हम थोड़ा सा गोल गोल सा प्रेस करते जाएंगे क्योंकि हम इसे पतला पतला कट करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे थोड़ा थोड़ा सा गोल गोल प्रेस कर दिया है अच्छे से। लंबे स्लाइसेस में इसे हम कट करेंगे। यहाँ पे हमने एक नाइफ़ ही ले ली है, बस इससे हम कट करेंगे। हमें इतने ही पीसेस चाहिए। अगर आपको पीसेस छोटे चाहिए, बड़े चाहिए तो आप वो भी कर सकते हो। तो हमने अपने पीसेस थोड़े बड़े बड़े रखे हैं। तो इसी तरह से हम सभी को कर लेंगे कट। आप देख सकते हो सारे जो हमारे हैं सूजी अच्छे से कट हो गए। इन्हें हम अच्छे से बनाएंगे इनकी रोल। इसी तरह से आप चाहें तो पतला भी बना सकते हैं, लंबा भी बना, आप कोई भी शेप दे सकते हैं जो भी आपको खाना पसंद है। तो हमने यहाँ पे इसे रोल कर लिया अच्छे से। आप देख सकते हो हमने इतना ही शेप दिया है। हमने सभी snacks को इतना ही शेप दिया है। सारे snacks हमारे बनके तैयार हैं। आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से बन गए हैं। तो ये इजीली बनने वाला नाश्ता है जो दो मिनट में बना के आप इंजॉय कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई रख दी है। तेल हमारा बहुत अच्छे से गर्म है। आप हमारे snacks देख सकते हो। इन्हें हम एक एक करके तेल में डालेंगे और तेल को हम ज़्यादा गर्म नहीं होने देंगे। ये सूजी है तो अंदर तक पकेगी नहीं, ऊपर से बस पक जाएगी। तो तेल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है।
मीडियम ही रखना है। तो इसी तरह से जो भी हमारे snacks हैं हम तेल में डाल देंगे इन्हें और इन्हें बहुत ही अच्छे से medium, low to medium flame पे अच्छे से पकाएंगे, बहुत अच्छे से फ्राई करेंगे हम इन्हें। तो बस इसी तरह से हमने सारे snacks डाल दिए हैं, आप देख सकते हो। तो snacks जो हमारे हैं यहाँ पे थोड़े बहुत ब्राउन हो चुके हैं। इन्हें हम पलटे की मदद से हल्का हल्का प्रेस कर देंगे नीचे से, ताकि ये नीचे बिल्कुल भी चिपके नहीं। तो बस इसी तरह से हमें इन्हें चलाते रहना है। अब इनमें आप कितना भी मर्ज़ी पलटे घुमा लो, चमचे घुमा लो, ये टूटने फूटने वाले नहीं है, क्योंकि ये बहुत अच्छे से सेट हो चुके हैं तेल में जाने के बाद। तो आप यहाँ देख सकते हो ये ब्राउन हो चुके हैं। तो हम थोड़ा सा इन्हें और क्रिस्पी बनाने वाले हैं, थोड़ा सा और ब्राउन करेंगे। तो इसी तरह से हम इसे चलाते रहेंगे और गैस को हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। तो आप देख सकते हो जो हमारे snacks हैं बहुत ही बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इन्हें हम निकाल लेंगे, बिल्कुल भी फ्राई नहीं करेंगे। तो आप देख सकते हो हमने इन्हें निकाल लिया है और बहुत ही क्रिस्पी snacks बन के तैयार हुए हैं फ्रेंड्स, आप यकीन नहीं मानोगे। तो यहाँ पे हमने चेक भी किया, वैसे हमारी जो आवाज़ थी वो स्किप हो चुकी है। तो हमने यहाँ टमाटो केचप के साथ सर्व किया है, आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया और क्रिस्पी नाश्ता बन के तैयार है। मिलते हैं नेक्स्ट video में नई रेसिपी के साथ। Okay friends, bye bye.